हेलो स्कूरिंट आज हम कथा मंजूशा से पास दो कुबेर का घमन पढ़ेंगे कुबेर कौन है धन के देटा कुबेर कहलाते हैं उनका घमन किस प्रकार से चूर हुआ इस पास में हम देखेंगे तहानी में हम देखेंगे धन के देटा कुबेर को अपने धन पर बहुत घमन था, उनका मानना था कि धन के दिना कोई काम पूरा नहीं किया जा सकता रह मानते थे कि तीनों लोकों में कोई भी काम उनकी सहायता के बिना हो ही नहीं सकता उनका ऐसा मानना था कि धन के बिना तीनों लोकों में कोई काम किया ही नहीं जा सकता, हो ही नहीं सकता और इसी बात का उनको घमंड था अपने इसी खमण के कारण उन्होंने सोचा कि मैं कोई ऐसा काम करूँ जिससे देवताओं में भी मेरा मान समाल बढ़ जाए उन्होंने सोचा कि सभी देवताओं को ऐसी दावत दी जाए जैसे पहले किसी ने ना दी हो उन्होंने इसमें अनेक प्रकार के वेंजन बनाने का निशे किया उन्होंने निशे किया कि इस दावत में वो अनेक प्रकार के वेंजन यानि भूजन अलग तरह तरह के भूजन बनवाएंगे खुबेर भगवान शिव की पूजा करते थे यानि उनके भगत थे भगवान शिव के भगवड़े भगत थे इसलिए वे सबसे पहले भगवान शिव के पास पहुंचे और उनसे हाथ चोड़ कर बोले हे प्रभु मैं आपके सम्मान में एक बड़िया दावत देना चाहता हूँ कृपा करके आप परिवार सहित मेरे घरा कर इस दावत का मान बढ़ाएं शिव जी ने शांती के साथ उतर दिया पुत्र तुम तो जानते ही हो कि मैं खाने पीने के लिए कहीं बाहर नहीं जाता मेरे लिए तो यहां के फल ही काफी हैं देवी पारवती भी मेरे पिना दावत में नहीं जाएंगी भगवान शिव कि सबकी मन की बात जानते थे और वे इसलिए समझ गए थे कुबेर को अपने उपर घमन हो गया है इसलिए उन्होंने ऐसा कहा हाँ मैं अपने पुत्र गणेश को जरूर तुम्हारी दावत में जाने के लिए कह दूला भगवान, शिव और माता पारवती के पुत्र गणेश जी बहुत शरार्ती है वहें दुखों को दूर करने वाले भी माने जाते हैं मातारवती के तो वह बहुती पुत्र है छोटे कद एवं मोटे शरीर वाले गणेश का मुः और सिर्थ हाती का है दोनों दांतों में से उनका एक दांत मूटा हुआ है जिसके कारण उन्हें एक दंत आ जाता है यानी एक दंत वाले एक दांत वाले अलग अलग प्रकार का खाना खाने का उन्हें बहुत शौक है लड़ू उन्हें विशेश रूप से पसंद हैं उन्हें खुश करने के लिए सभी लोग तरह तरह के बढ़िया चीज़ें उन्हें खिलाते हैं भगवान शेश से दावत का दिन निशित करने के बाद कुबेर अपने घर लोते और सैयारियों में लग गए कुबेर चाहते थे कि दावत ऐसी हो जैसी अब तक किसी ने ना दी हो और लोग खाकर वावा कर उठें दावत के पश्याद भी काफी समय तक लोग उनके द्वारा दी गई दावत की प्रसंसा करते रहें इसके लिए उन्होंने विबिन हल्वाईयों को बुलाकर व्येंजनों की जानकारी भी ली थी तरह तरह के हल्वाईयों को अलग अलग हल्वाईयों को उन्होंने बुलाया था और क्या क्या व्येंजन बनेगा इन सब की जानकारी उनसे ली थी उन सब से सल्हा करके अनेक प्रकार के व्यंजन इस दावत में बनवाने का मिश्य किया था सभी देवी देवताओं को निमंत्र पहले ही भीजे जा चुके थी आखिर दावत का दिन भी आही गया दावत के लिए बनाई का इस्थान को खूट सजाया गया दूर दूर तक खूलों एवं मोतियों की सजावत की गई इस सजावत को जो भी देखता वे तारीव की बिना न रह पाता था बहुत सुन्दर सजावत की गई थी इसलिए हर कोई उसकी तारीव कर रहा था सभी अतितिय अब आने लगे सभी ने सुन्दर वस्तर और आभशन पहने हुए थे और कुबेर जो थे वो भी खूट सजे हुए थे वह द्वार पर खड़े होकर अतितियों का स्वागत कर रहे थे कुछ समय बाद गणिश्ची भी आ गये कुबेर ने आगे बढ़कर उनका खुशी से स्वागत किया आखिर उनके ईश्वर के पुत्र जो थे सभी देखताओं में उनकी पूजा सबसे पहले गणिश्ची की पूजा सबसे पहले की जाती है अन्य कुछ देखताओं से मिलने के पश्चात खुबेर गणिश्ची को भोजन वाले कमरे में ले गए जह कमरा बहुत बड़ा था गणिश्ची अपने स्थान पर बैट गए उनके सामने चौकी रखी गए सोने की ठाली और फिर सोने की कटोरियों में उन्हें भोजन जो था वो परोसा गया उन्होंने भोजन करना शुरू किया और देखते ही देखते उनके सामने परोसा गया सारा भोजन समाप्त हो गया उसी समय दुबारा भोजन परोसा किया गणिश्ची ने वे भोजन भी समाप्त कर लिया खाना परोसने वाले अधिकतर वेक्ती उनके पास आकर खाना परोस्ते और गणिश्ची जल्दी सोसे समाप्त कर लेते खुबेर ने और खाना परोसने वाले व्यक्तियों को केवल गणिश्ची के लिए ही लगा दिया उन्हें जल्दी जल्दी जो था खाना लाकर वे लोग परुसने लगे और उन व्यक्तियों के अब हाथ पैर दुखने लगे रसोई धर में बनने वाला खाना एवं कच्चा खाने का जो सामान था वो सब यप समाप्थ होने लगा था पर गणेश जी की भूब जो थी वो अभी तक शान्त नहीं हो रही थी गणेश जी की खाने में थोड़ी सी भी देवी सहन नहीं होती थी वे भोजल इस्थान से उठकर स्वेल की रसोई घर में जा पहुँचे और वहां रखके कच्चे पक्चे सामान जो भी रखा था उसे चट कर गए गणेश जी का पेट भी नहीं भरा तो कुबेर के खजाने के कमरे में पहुँच गए और उन्होंने वहां का रखा हुआ सारा खजाना जो कुबेर का था उसे भी खाकर समाप कर गिया और इसके पश्चात कुबेर से बोले मुझे अभी भी भूख लगी है मुझे और खाना चाहिए भोजन चाहिए यदि तुमने मेरे लिए और खाने का प्रबन नहीं किया तो मैं तुम्हें खा जाओंगा कुबेर ये सुनते ही परिशान हो गए उन्हें समझ नहीं आया कि गणेश जी को क्या कहें कुबेर को चुप देखकर गणेश जी प्रोदेथ होकर अब उनकी ओर बढ़े गणेश जी को अपनी ओर इसकार से आते देख कुबेर दर गए और भागने लगे कैलाश परवत पर कहुँचकर शिर जी को पुकार सुने और बोले है प्रबु मुझे बचाईए कुबेर के उत्तर देने से पहले ही गणेश जी भी वहाँ पहुँच गए और बोले मुझे बहुत भूख लगी है शिर जी बोले जाओ अपनी माता से खाना ले लो गणेश जी के जाते ही कुबेर भगवान शिर जी के से शमा मांगने लगे अब करके उनकी आँखे खुल गई थी और उनका जो धमन्ड था धन को लेकर वो भी अब चपना चूर हो गया था तो इस प्रफार से पहानी से हमें यही शिक्षा में थी कि हमारे पास जितना भी है जो कुछ भी है हमें उसी में संतुष रहना चाहिए क्याकि ईश्वर द्वारा प्रदान की गई किसी को अधिक किया है तो किसी को कम किसी के पास अधिक है तो किसी के पास कम लेकिन हमें आरे पास जो भी है हमें उसके संतुष रहना चाहिए किसी बी чीज को लेकर हमें कभी घमांन नहीं करना चाहिए हमारे पास अच्य हो न अ हो या नहीं और चीज हमाँ पास अदिक्ता वे हो­ climate करना चाहिए क्योंकि कमन का जो नतीजा है पैणाम जो है कभी भी अच्छा नहीं होता है पच्छ इसके अब हम प्रश्न उस्तर करेंगे जो कि आपको पता है कि लास्ट में लिए गए हैं पाट के इसका पहला प्रश्न है कुवेर डावत क्यूं देना चाहते थे कुवेर जो कि धन के देव तक हैं उन्हें एक बार अपने धन पर बहुत घमंड हो गया उनका मानना था कि धन के बिना कोई काम पूरा नहीं किया जा सकता और तीनों लोकों में कोई भी काम उनकी सायता के बिना नहीं हो ज़ता और इसी घमंड के कारण उन्होंने सोचा कि कोई ऐसा काम करूं जिससे देवताओं में मेरा मान बढ़ जाए और इसके लिए उन्होंने सोचा कि सभी देवताओं को ऐसी दावत दी जाए जैसी पहले करी किसी ने ना दी हो दूसरा प्रेशन है कुबेर दावत के निमंतरन के लिए सबसे पहले शिर्टी के पास क्यों गए कुबेर भगवान शिर्टी पूजा करते थे उनके परम भगते इसलिए दावत के निमंतरन के लिए वे सबसे पहले शिर्टी के पास गए तीसरा प्रेशन शिवजी ने दावत में जाने से क्यों मना कर दिया शिवजी ने दावत में जाने से इसलिए मना कर दिया क्योंकि वे खाने पीने के लिए कहीं भार जाते नहीं थे उनके लिए वहीं के फ़ल ताकी थे प्रेशन चार दावत का प्रभन कैसा था दावत का प्रभन बड़ा ही शानदार था दावत के लिए बनाए के इस ठान को खूब सजाया गया था दूर दूर तक फूलों और मोतियों से सजावत की गई थी जिसे जो भी देखता तारीत के बिना न रह पाता था विभिन हलवाईयों को भी भोजन और वेंजन बनाने के लिए उलाया गया था इस कहानी से क्या शिक्षा मिलती है इस कहानी से यह शिक्षा मिलती है कि हमें जीवन में कभी भी अपने उपर घमन नहीं करना चाहिए इश्वन ने सबको अलग-अलग हुनर और चीज़र दी है किसी को अधिक तो खुसी को कम दिया है जो वैक्षी किसी भी कारण से अपने उपर घमन करता है उसे जीवन में परिशानियों का सामना करना ही पड़ जाता है जैसे कि हमने इस कहानी में कुवेर का घमन इस कहानी में देखा कि अंत में कुवेर को भी किस प्रकार से मुसीबत का सामना करना पड़ा था बच्चों इस पाठ की जो प्रेश्ण है यह पाठ जो प्रेश्णों को आख हिंदी लेंग्वेज की कॉपी में करेंगे Thank you children